बिना मेहनत घर पे बनाए टेस्टी कुरकुरे साबूदाना के पापड़। यह बनाना बहुत ही आसान है। यह साइज में फ्राई करने के बाद दुगने फूलते हैं। देखा यह कितने क्रिस्पी बने हैं। इसे बनाने के लिए न साबूदाना को ज़्यादा भिगोने की ज़रूरत है, ना ही बेलने की और ना ही साबूदाना को पकाने की। यह बहुत ही इंस्टेंट बन जाते हैं और सालों तक इसे स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें दो कप भिगोया साबूदाना लेना है। आप चाहे तो छोटे दाने वाला साबूदाना ले सकते हैं। यह साबूदाना एक घंटे या दो घंटे में कैसे भिगोए, यह मैंने साबूदाना वड़ा की रेसिपी में बताया है। आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मैं दे दूंगी, आप ज़रूर देखें ताकि आप भी इंस्टेंट पापड़ बना सके। यहाँ पे दो कप भिगोया साबूदाना लिया है। अब उसमें स्वादानुसार चार से पाँच हरी मिर्च को बारीक चॉप करके डाल देंगे। एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। एक से डेढ़ चम्मच सेंधा नमक डालना है। सेंधा नमक आप स्वादानुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यह तैयार है पापड़ का मिश्रण। देखा इसे बनाना कितना आसान है। इस पापड़ को हम इडली कुकर में बनाएंगे। इडली प्लेट को घी लगाकर ग्रीस कर लेंगे। आप चाहे तो ऑयल से भी ग्रीस कर सकते हैं। अब इसमें तैयार साबूदाना चम्मच से डाल देंगे। एक से दो चम्मच ही डालना है और उसे इस तरह फैलाए ताकि यह एक दूसरे पर नहीं आए और एक जैसा फैलाए, उसमें बीच में जगह नहीं छूटनी चाहिए। इस तरह प्लेन फैलाना है। इसी तरह सारे प्लेट में साबूदाना भर लेंगे। गैस पर इडली स्टैंड में पानी गर्म करने के लिए रखा था। पानी गर्म हो गया है, उसमें यह प्लेट रख देंगे और इसे ढक्कन लगाकर पाँच से सात मिनट तक कम फ्लेम पर पकाएंगे। सात मिनट के बाद चेक करते हैं, साबूदाना ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। प्लेट ठंडी होने तक हम पॉलीथीन या थाली को ऑयल से या घी लगाकर ग्रीस कर लेंगे ताकि पापड़ चिपकेंगे नहीं। अब प्लेट ठंडी हो गई है, इसे चम्मच से चारों साइड से एजेस को लूज कर लेंगे और हल्के से निकालना है।
बड़ी सावधानी से इसे निकालना है। आप इस तरह चाकू से भी निकाल सकते हैं। इस तरह सारी पापड़ को निकाल कर टेरेस पर या गैलरी में धूप में इसे सुखाए। दो दिन में यह सूख जाते हैं। दो दिन के बाद यह अच्छे से सूख गए हैं। दो कप साबूदाना से चालीस पापड़ बने हैं। ये इतने छोटे साइज के पापड़ फ्राई करने के बाद दुगने बन जाते हैं। अब इसे फ्राई करके दिखाती हूँ। मूंगफली का तेल गरम करने के लिए रख दिया था, यह गरम हो गया है। ऑयल में पापड़ डाल देंगे और कैंची से इसे प्रेस करते दबाना है। देखिए ये पापड़ कितना फूला है, साइज से दुगना हो चुका है। इसी तरह पापड़ को फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको यह तरीका कैसा लगा यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।